आज हम सीखेंगे दो रेखाएँ समांतर है या नहीं, इसकी जाँच कैसे की जाती है। मान लीजिए हमें दो रेखाएँ दी गई है, रेखा L और रेखा M। क्या ये दोनों रेखाएँ समांतर यानी पैरेलल है? सोचिए सोचिए। चलिए हम बताते हैं। चलिए रेखा L और रेखा M की एक तिर्यकछेदी रेखा P खींचे। रेखा P द्वारा निर्मित विभिन्न कोण इस प्रकार है। F का आकार ध्यान में रखकर पता कीजिए यहाँ संगत कोणों यानी करस्पॉन्डिंग Angles के युग्म कौन से हैं। आपको याद होगा कि यदि दो समांतर रेखाएँ किसी तिर्यकछेदी रेखा द्वारा काटी जाती है तो संगत कोणों के प्रत्येक युग्म का माप समान होता है। क्या यहाँ संगत कोणों के प्रत्येक युग्म का माप समान है? चलिए पता करें। अगर हम इस कोण को ट्रेस पेपर पर बना ले और इसे उसके संगत कोण पर रखें तो हम देखते हैं कि दोनों कोण एक दूसरे को पूरी तरह ढकते हैं, यानी कि वे बराबर हैं। इसी तरह चलिए चांदे की सहायता से पता करते हैं कि संगत कोणों का यह युग्म बराबर है या नहीं। हम देखते हैं कि इन दोनों कोणों के माप समान है, यानी कि वे बराबर है। चूँकि संगत कोणों के सभी युग्म बराबर है, इसलिए यहाँ रेखाएँ L और M समांतर है। इस तरह से यदि एक तिर्यकछेदी रेखा दो रेखाओं को इस प्रकार काटती है कि बनने वाले संगत कोण बराबर होते हैं तो रेखाएँ समांतर होती है। अब आप Z का आकार ध्यान में रखकर पता कीजिए कि यहाँ एकांतर अंतः कोणों के युग्म कौन से हैं। यहाँ एकांतर अंतः कोणों यानी अल्टरनेट इंटीरियर एंगल के युग्म इस प्रकार है। हम एकांतर अंतः कोणों की तुलना करके भी पता कर सकते हैं कि रेखा L और M समांतर है या नहीं। चलिए इसे समझें। आपको याद होगा कि यदि दो समांतर रेखाएँ किसी तिर्यकछेदी रेखा द्वारा काटी जाती है तो एकांतर अंतः कोणों का प्रत्येक युग्म समान होता है। अगर हम इस कोण को ट्रेस पेपर पर बना ले और इसे उसके एकांतर अंतः कोण पर रखें तो दोनों कोण एक दूसरे को पूरी तरह से ढकते हैं, यानी कि इनके माप बराबर है। यह एकांतर अंतः कोणों के सभी युग्मों के लिए सत्य है। चूँकि यह एकांतर अंतः कोणों का प्रत्येक युग्म समान है, इसलिए हम कह सकते हैं कि रेखा L और रेखा M समांतर रेखाएँ हैं। इस तरह से यदि एक तिर्यकछेदी रेखा दो रेखाओं को इस प्रकार काटती है कि बनने वाले एकांतर अंतः कोण बराबर होते हैं तो वे रेखाएँ समांतर होती है।
हम जानते हैं कि यदि दो समांतर रेखाएँ किसी तिर्यकछेदी रेखा द्वारा काटी जाती है तो तिर्यकछेदी रेखा के एक ही तरफ़ बने अंतः कोणों का प्रत्येक युग्म संपूरक यानी सप्लीमेंट्री होता है। अगर हम यहाँ देखें तो तिर्यकछेदी रेखा के एक ही तरफ़ बने अंतः कोणों के इस युग्म के कोण संपूरक है, यानी कि इनका योग 180 डिग्री है। इसलिए हम कह सकते हैं कि रेखा L और रेखा M समांतर रेखाएँ हैं। इसी के साथ हम कह सकते हैं कि यदि एक तिर्यकछेदी रेखा दो रेखाओं को इस प्रकार काटती है कि तिर्यकछेदी रेखा के एक ही तरफ़ बने अंतः कोणों का युग्म संपूरक हो तो हम कहते हैं कि रेखाएँ समांतर है। इस तरह से अब आप संगत कोण, एकांतर अंतः कोण और तिर्यकछेदी रेखा के एक ही तरफ़ बने अंतः कोणों की सहायता से समांतर रेखाओं की जाँच कर सकते हैं। आज हमने सीखा समांतर रेखाओं की जाँच कैसे की जाती है। अगले वीडियो में हम इससे संबंधित कुछ उदाहरण देखेंगे।